नमस्कार स्वागत है आपका मैं हूँ आपके साथ सुमिद गुपता और आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश महायोधा सगत सिंग लद्दाक की गल्वान घाटी की घटना ने भारत चीन युद्ध 1962 और 1967 की घटना को एक बार फिर से ताजा कर दिया है इन घटनाओं को लेकर यदि इतिहास के पन्नों को टटोला जाए तो एक ऐसी शक्सियत का नाम आता है जिससे जोश जज़बा और जुनून सिर चढ़कर बोलने लगता है जिनका नाम है जनरल सगत सिंग 1967 में नातुला में ऐसी जंग हुई कि चीन के छक्के छूट गए इस जंग के हीरो थे सगत सिंग कर दो सिक्किम के नाथुला में 1967 में चीन से हुई जंग में भारत जीता था जीत के हीरो थे सामरिक लिहाज से नाथुला पॉइंट बहुत ही महतपून था चाल बाजी करते हुए चीन ने भारत की पोश्ट पर हमला बोल दिया तब चीनी सेना के सामने चटान की तरह एक शक्स खड़ा था जिसकी आगवाई में भारतिय सेना के जवानों ने चीन के छक्के छुड़ा दिये थे और उन्हें घुटने टेकने के लिए मजबूर कर दिया था उस शक्स का नाम है लेफटिनेंट जनरल सगत सिंग जिसे याद करके चीन की सेना आज भी सहम जाती है जिस जावाज ने चीन को पहली बार धूल चटाएं जिस योद्धा ने पाकिस्तान को पानी पिला दिया जिस शूरवीर के नाम से आज भी दुश्मनों के पसीने चूट जाते हैं चीन को पहली बार माद देने वाले महा योद्धा की महा कथा जिनका नाम है लेटिनेंट जनरल सगत सिंग्धा गलवान घाटी में विश्वास घात की नई इबारत लिखने वाला चीन आज भी भारती सेना के लेटिनेंट जनरल सगत सिंग का नाम सुनकर काप उठता है चीन की पीपूल्स लिबरेशन आर्मी को पसीने छूट जाते हैं क्योंकि लेटिनेंट जनरल सगत सिंग की अगवाई में ही 1967 में भारती सेना ने सिक्किन के नाथूला में चीन की सेना को चारो खाने चित कर दिया था 1962 के बाद हवा में उड़ रहे चीन को लेटिनेंट जनरल सगत सिंग की अगवाई में सेना ने ऐसा सबक दिखाया कि वो पूरी दुनिया में मुह दिखाने लायक नहीं रहा आज हम उसी महायोधा की गवरव गाथा आपके सामने लेकर आए हैं आज हम लेटिनेंट जनरल सगत सिंग की बहादुरी और अदभुद युद्ध कोशल के साथ 1967 में भारत के हाथों चीन की पहली बार हार की पूरी कहानी सुनाएंगे जिसकी शुरुआत होती है 1965 से 1965 में उस समय मेजर जनरल रहे सगत सिंग को 17 माउंटेन डिविजन की कमान सौपी गई थी 17 माउंटेन डिविजन पर भारत चीन सीमा पर सिक्किम के नाथुला बॉर्डर की रक्षा के जिम्मेदारी थी उस समय पाकिस्तान 1965 की जंग में भारत के हाथों थार की कगार पर पहुँच चुका था फिर उसने चीन के सामने गुहार लगाई पाकिस्तान का साथ पाकर चीन जोश में आ गया वो सिक्किम के नाथुला पोस्ट को खाली करने के लिए भारत पर दबाव डालने लगा दबाव बढ़ाने के लिए चीन के जवान 1962 की तरश पर सिक्किम के नाथुला सीमा पर भारतिये जवानों से छड़प करने लगी लेकिन मेजर जनरल सगत सिंग की अगवाई में भारतिये जवानों ने चीन के सेना को ठक्के देकर बंकर में वापस भेज दिया लेकिन चीन कहां मानने वाला था जब 67 में ब्रंडर माप करने के लिए चाइनीज अर्मी अमारे अलकिस अंदर को बंद करने के लिए जो incidents है जो बारर पे चाइनीज आवी कि ये बारर है ये बारर है तो उन्होंने बोला कि जो watershed है जो मैकमोन लाइन है उस पर उन्होंने ताल लगाना शुरू किया जब ताल लगाना शुरू किया ये औगस्त में काम चुरू हुआ तो चाइना से काफी आपका आना जाना जो आप रोज अदर घुज़ाते हैं कभी टेंज खुजते हैं अभी कुछ करते हैं उसे वह सब बंद हो जाए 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 नादूला पोस्ट पर चीन की सेना का दबाव बढ़ता जा रहा था 1962 की जंग के नतीजों से उनका घुरूर सात्वे आस्मान पर था तब सगत सिंग के पास दो विकल्प थे पहला की वो सेना के आदेश की अक्सर से पालना करते हुए पोस्ट खाली कर दे दूसरा विकल्ब मुश्किल था जिसमें वो सेना के आदेश की नाफर्मानी कर पोस्ट को बचाए सगत सिंग ने ये मुश्किल विकल्ब चुना सामरिक नजरिये से सिक्किम का नाथुला पोस्ट भारत के लिए एहम था उस समय ये भारत तिब्बत के बीच व्यापार का रास्ता भी था फिर सगत सिंग ने फैसला किया कि वो किसी भी कीमत पर अपनी पोजीशन नहीं छोड़ेंगे एक बड़ा कदम उठाते हुए उन्होंने सीमा पर कटीले तार लगाने शुरू कर दी जीन ने फाट झार ये शुरू होए और ये जो आपने सामने चैनिज आपमी थे एकडम पोजीशन चाहिए और डिधर के साथ लगेए और वो उन पर उन्होंने फरिंग की पूरी तरह से बिद के चीन ने अपनी सेना की एक टुकडी को 27 अगस्त 1963 को नाथुला की तरफ भेज दिया दोनों तरफ से जम कर गोलियां चलिया चीन की पौश तादाद में बहुत जादा थी फिर भी भारतिये जमान उनका जम कर मुकाबला करते रहे तब ही भारतिये सेना के एक सियो को गोली लग दे इससे बौखलाए मेजर जनरल सगत सिंग ने एक बड़ा फैसला लेते हुए चीन पर आट लरी पायर का आदेश दे दिया नाथूला के उपर तैनाद मार्तिये तोपो ने नीचे चीन की सेना पर गोले बरसाने शुरू कर दिये नाथूला का जो सबसे ऊची जगह है वहाँ पर इंडियन आर्मी के टूप्स और इंडियन आर्मी की आर्टरली आपसर बैठे वे थे और उनको पूरा नीचे चैनीज आर्मी का पूरा दिश उनके सामने आ रहा था तो उन्होंने पूरे चैनीज के जो डिफेंसे थे और जितने भी जो रिइनफोर्समेंट जारे से उन पर इसी बुरी जाब आर्टरली शेलिंग की और इनके ऐसा बुरा नुकसान हुआ कि सारा अपरेशन खत्म हो गया चाइनीज ने बुला कि आप सीसफायर करो ये पहली बार है कि हमने नहीं बुला कि सीसफायर करो उन्हें न कोशल और भारतिय सेना की जाबाजी के आगे चीनी सेना टिक नहीं पाई तीन सो से ज़ादा चीनी से निक मारे गए फिर चीनियों ने सफेज छंडा फैराने में ही भलाई समझे इसके बाद आज तक चीन ने सिक्किम के नातुला पोस्त की तरफ आँख उठा कर देखने की हिम्मत तक नहीं क्योंकि ऐसा सोचते हैं लेटिनेंट जनरल सगत सिंग का चटान सा चेहरा आज भी याद आ जाता है फिलाल लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक ब्रेक के बाद बताएंगे 1971 की जंग में पाकिस्तान को शिकस्त देने में सगत सिंग का कितना बड़ा रूल था तका कितना ब डाल हैं थाता हैं पार थादा फ जद्ला झाल खूल चुला खूलएंएंग लादा शीओ जम्म्मे में ए्याँ फंप में का चाना थाधिया ब्रसतीदान की उयत शटान से बगएपुश्र्णस क्योंक स्काउनकी टु मेंड़ाता बलसता पूल कि अब देख रहे हैं हमारी हास पेशकश महायोध्धा सगत सिंग उनने सो सट्सट में सगत सिंग ने जो वीर्ता दिखाई वैसा शौर्य उनने सो इकत्तर में पाकिस्तान से युद्ध के दौरान भी देखने को मिला 1971 में पाकिस्तान की बुरी हार हुई पाकिस्तान के दो टुकड़े हो गए 1971 की पाकिस्तान को शिकस्त देने में सगत सिंग के शौर्य का बराहाथ था 1971 की जंग की कहानी सगत सिंग के बिना अधूरी है दिखाते हैं आपको 1971 की जंग में सगत सिंग का पराकर्म जिसने पाकिस्तान को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया था यह तस्वीर हैं आज भी पाकिस्तान को चलनी करके रख देती हैं जब 16 दिसंबर 1971 को पाकिस्तानी सेना ने सरेंडर करते हुए बांगलादेश की जंग में भारत से हार मान ली थी इसके बाद ही पाकिस्तान हमेशा के लिए दो टुकडों में बट गया 1971 की जंग की ये कहानी लेटिनेंट जनरल सगत सिंग के बगएर अधूरी है जिनके अदम्य साहस और रणनीती बनाने के अदबुत कोशल के सामने पाकिस्तान की पूरी सेना पस्त हो गई थी 1967 में सिक्किम के नाथुला में चीन को मात देने के बाद सगत सिंग मेजर जनरल से लेटिनेंट जनरल बन गए 1970 में इनको असम के तेजपूर में तैनात किया गया उस समय पूर्वी पाकिस्तान यानि आज के बांगलादेश में पाकिस्तानी सेना का जुर्म बढ़ने लगा था पाकिस्तान के अत्याचार से तंग आकर बांगलादेशी भारत पहुंचने लगी इससे त्रिपूरा में शर्णार्थी संकत पैदा हो गया तब हालाद को समालने के लिए सगत सिंग को त्रिपूरा मूव करने के लिए कहा गया बंग्रादेश के जो शर्णार्थी थे जो त्रिपूरा में शर्ण ले थे उनको इन्होंने बोला कि साब मैं आपको खाना के लूँगा आप मेरी रोड और जो ट्रैक्स हैं उनको आप ठीक करो और मैं आपकी देख़ाल करूँगा अपको मेडिकल हैल्प दूँगा आपको खाना किरूँगा इसे डिखाल पैसा हमें नहीं दे सकता क्योंकि मेरे पास है नहीं और थोड़ा पाइसा आता है सरकार से जितना भी आता है वो सब आपको मेदूगा तो इन्होंने अब आप देखो इनको इसमाल किया सारा अपना जोतना भी बॉड़र था उस ताम पर इस पाकिस्तान जोतने भी रोड़ और ट्रैक से उनको उन्होंने इनको सही कर दिया अपने अपरेशन के अपने हिसाब से त्रिपुरा में काफी तादाद में बांगला देशियों के जमा होने से पाकिस्तान ने अपने तोपो का मुह त्रिपुरा घुमा दिया उस समय लेटेन जनरल सगत सिंग की पूरी बटालियन त्रिपुरा में थी सारा गोला बारूद और रसद वही था खत्रा देखकर सगत सिंग के नेत्रतु में भारतिय सेना की एक छोटी सी बटालियन ने पाकिस्तानी सेना को बांगला देश त्रिपुरा के कई सीमावर्ती इलाकों से भगा दिया जब यह लड़ाई जनल साब ने शुरू किय थी नमेंबर में ही क्योंकि यह हो रहा था कि पाकिस्तान की आर्टिलरी जो थी दो खाने से वो थिपुरा उनके गोले से पौम गिरते से तो उन्हें बोला कि मेरा हेड़कोडर नहीं पर है और यहां गोले गिरने है तो उन्हे नमेंबर में लड़ाई शुरू की और एक जगा थी डिलाई उसको पर कबजा किया फिर गंगा सागर और यह खुलना पर कबजा किया यह लड़ाई से पहले उन्होंने पूरा जो थोड़ा बहुत अलाका था इस पाकिस्तान का वो आजाद कर दिया शुरूनारती समस्या को खत्म करने के लिए बांगला देश को पाकिस्तान से आजाद कराना जरूरी हो गया था तब सगत सिंग अपनी फौज लेकर ठाका की तरह बढ़े भारतिये फौज से खबरा कर पाकिस्तान के जवानों ने मेगना नदी पर बना पुल उड़ा दिया जो ठाका के जाने का एक मातर रास्ता था इसके बाद लेटिनेंट जनरल सगत सिंग ने पूरी ब्रिगेट को एयर लिफ्ट किया था उस समय के सेन्ने अतिहास में ये चौका देने वाला पैसला था जब पाकिस्तानियों ने असुगंद से राका का बिज उड़ा दिया तो इन्हों ने पहले हैं सोच दिया था कि मैं ऐसे जानुग और ये वहाँ पर उस टेम पर ग्रूप ग्रूप्टन चंदन सिंग जी थे वो भी रास्तान के थे जोधपूर के इन दोनों का तालमेल बह कितने हैं बोला साब 14 है तो पहला 14 हेलिकॉप्टर लेके इसमें चार गार्ड्स थी सबसे पहले उनको बेंगना क्रॉस करके उनको राजपरा में उतार दिया है अच्छा पाकिस्टान ही जेख रहे थे कि हेलिकॉप्टर आ रहे हैं पर उनको वह समझ नहीं पार रहे हैं क्या हो रहे है इसके बाद जो हुआ आज वो भारतिये सेना का बुलन देतिहास बन चुका है लेटिनेंट जनरल सगत सिंग की अगव आजपरा जीए कमांड आज इंडियन और बन्यादेश फोर्सेट इंडियन चेटर एक्सेप्टेट पिसेंड़ा तीरा दिन की लड़ाई में या चौदा दिन की लड़ाई में पेला गोला इंडियन आर्मी का आट रिगा धाका कंट्रॉल्ट में कि रहा है बहुत हलका गो अज़े के लिए इतना अथार बढ़ गया गया इंडिया आपी और चौदा दिन में इनोंने लड़ाई से यह मैं आपको 16 तारी को तो इनोंने सरेंड़ कर दिया था चौदा तारी चौदा दिन के अंदर इनोंने दक्षिन से और पश्चिन से धाका पर कब्जा कर दिया थ बांगलादेश की आजादी के बाद लेटिनन जनरल सगत सिंग को बांगलादेश का प्रशासक निउक्त किया गया बत और प्रशासक बांगलादेश को एक स्वतंतर राष्ट के रूप में पहचान दिलाने में इनकी एहम भूमिका रही यही वज़ा है कि बांगलादेश म में आज भी सगत सिंग की शौर्य गाथा सुनाई जाती है बाद में लेटिनन जनरल सगत सिंग को सेना के परम विशिष्ट सेवा मेडल के साथ पद्मभूशर से भी नवाजा गया ये गौराव गाथा थी 1967 चीन युद्ध के हीरो सगत सिंग की इस स्पेशल शो में फिलाल इतना ही डीजे जाज़त नमस्कार दरावा प्रावा जरावा ही तर्वपा प्रावाण कैसा में प्रावाणी स्पेशल भीbased को सुनि स्पेशल के जाना ही झात्तली प्रीत प्रावा कैसे बार जावार ब Also ये बार जवार नमस्कार .